सन्नियों के सीरियल छटी मया की बिटिया में वैशनवी के घर में हो रही है नाक पंचमी की पूजा की तैयारिया जिसमें वैशनवी और पूरा परिवार जुटा हुआ है ऐसे में अब मनाया जाएगा धूमधाम से ये तियोहार बच्पन में अतल बेश के टाफिया भी खा दी थी था है एक तीन में पासी पूले बोले बाबा को चड़ा होगी वाह बहुत उत्तव है सीखो देखो इसे एक्चुली नाक पंचमी की पूजा हिंदूस्तान में सब को पता है शिप जी की अराधना होती है और कुछ पुरानी मानेता हैं कि सर्प को शिप जी का रूप मानकर पूछते हैं और उनको दूद पिलाते हैं लेकिन हम अपने शो में ऐसी कोई हरकत नहीं कर रहे हैं, हमारी माननता है, विश्वास है, लेकिन अंद विश्वास नहीं है, और चुकि फैमिली में हमारे बहुत सारी खुशियां और ये सब चीजें कोशिश की जा रहे हैं लाने की, तो ये एक अच्छा तेवहार था, इस बहाने हम ये तेवहार बना रहे हैं, पूजा में तो बहुत सारी तयारियां की है, हम सबने मिलके बहुत सारी तयारियां की है, भगवान को दूच चड़ाना, पूजा करना उनकी, बोग बनाना, बेल पत्र चड़ाना, धतुर चड़ाना, ये सारी चीजें की हैं, तो अब पहले देखिए फिर आपको सब कुछ पता चली जाएगा वैसे हुई मना कर दिया है लेकिन अभी पता नहीं है अभी दर्शकों को मालूम नहीं है हमारे स्टोरी में अप्स डाउन बहुत होते हैं तो हम आपको नहीं बताएंगे कि actually मना किया तो किया कि नहीं किया लेकिन अभी तक कि उसमें ये था कि हमारे अहाँ परंपरा है कि जो नया जोड़ा होता है वो लोग नृत्य करते हैं और शिप जी को मनाते हैं तो अब देखें क्या होता है क्या होता है देखिए चटी मया की बेटिया फिर आपको पता चलेगा कि हम अब कार्टिक जी मानेंगे या नहीं मानेंगे वो तो हम आपको नहीं बता सकते वो आपको देखना ही पड़ेगा पड़ेगा, मैं दर्शकों से इसलिए कहूंगे, मैं अभी कल ही लोटी हूँ कानपूर से, और कानपूर में बहुत सारे दर्शकों ने हमें बोला कि उन्हें छटी मया बहुत अच्छा लग रहा है, हम बाकी के हिंदुस्तान में भी सारे लोगों को कहना चाहते हैं, कि रेली बाकी के शो को पसंद किया है, like किया है, मेरे रोल को बहुत पसंद किया है, इस शो में भी मेरा रोल बहुत अच्छा है, बैश नभी जो है, मेरी समें बित्या, सिर्फ चटी मया की बित्या नहीं, मेरी adopted बित्या है ये, आप लुग देखे और हमारी महनत को साकार करें, प् अगर आप यही वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को भी फॉलो करें नाम तो आप सब जानते ही हैं ना सास बहु और पेटियां